नमस्कार व्यूअर्स, आपका स्वागत है Radio Dwarka में। आज हम आए हुए हैं vineet bhasin जी के पास। विनीत जी मैनेजिंग पार्टनर हैं Vintage Finvest Services Private Limited के और उनको पिछले 25 साल का एक्सपीरियंस है बैंकिंग और फाइनेंशियल सेक्टर का, जिसमें से कि स्पेसिफिकली वो फाइनेंशियल सर्विसेज से जुड़े हुए हैं पिछले 18 साल से। आज हम उनसे जानेंगे कि जो ICICI का प्रूडेंशियल flexicap fund है वो किस तरह के इन्वेस्टर्स के लिए सही रहेगा।
ICICI Prudential Flexicap Fund वो किस तरह के कस्टमर्स के लिए सूटेबल है, बट उससे पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कि ये फ्लेक्सी कैप फंड है क्या। फ्लेक्सी कैप मतलब flexible in the capitalization of investing in the stock market. तो इसके अंदर fund manager has the full freedom to invest into various kind of capitalization, चाहे वो लार्ज कैप है, स्मॉल कैप है या मिड कैप्स है। अगर आप आजकल के समय के अंदर देखें, बहुत सी नई कंपनीज आ रही हैं, चाहे वो केमिकल बेस्ड कंपनीज हैं, फार्मास्यूटिकल कंपनीज हैं, आपकी मेटल रिलेटेड कंपनीज हैं, जो कि आज की डेट में स्मॉल कैप्स हैं या मिड कैप्स हैं, वो आने वाले टाइम में एक लार्ज कैप कंपनी बन सकती है। फंड मैनेजर और दूसरा हमने देखा गया है कि मार्केट्स में हर टाइम हर समय एक ही तरह के स्टॉक्स नहीं चलते हैं। कभी कभार आपने देखा होगा कि कुछ साल हमारे लार्ज कैप ज़्यादा फ्रंट रनर रहते हैं और कई बार मिड कैप और स्मॉल कैप चलते हैं। जैसा कि आपने पिछले एक साल में देखा होगा कि लार्ज कैप से मिड कैप और स्मॉल कैप ने आउट परफॉर्म किया है। इसके अलावा सेकंड बेनिफिट इसके अंदर ये है कि फंड मैनेजर के पास कंप्लीट फ्रीडम है time to time capitalization change करने की। अगर उनको लगेगा कि मार्केट कैपिटलाइजेशन स्मॉल कैप में आज हाई रिस्क है या हाई बीटा स्टॉक्स आ रहे हैं, they can reduce that also. इसके अंदर हर तरह के इन्वेस्टर्स इन्वेस्ट कर सकते हैं। मैं ये सजेस्ट करूंगा कि इसके अंदर इन्वेस्टर्स लमसम करें तो लॉन्ग टर्म का होराइजन लेके चलें, क्योंकि nfo के अंदर लमसम के अंदर पैसा डालने में फंड मैनेजर के पास टाइम होता है स्टॉक सिलेक्शन करने का। इसके अलावा आप SIP के रूट से भी कर सकते हैं और किसी भी लिक्विड फंड या फ्लोटर फंड में पैसा डाल के सिस्टमेटिक ट्रांसफर रूट के थ्रू भी कर सकते हैं, जिसमें कि आपको मैक्सिमम एवरेजिंग आउट आप इसकी बाइंग कॉस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा मैं यही कहूँगा कि this is a flexi cap fund and please invest into this. Stay safe, stay healthy and happy investing. Thank you.
Mutual fund निवेश बाजार जोखिमों के अधीन होते हैं। निवेश से पहले योजना संबंधी सभी दस्तावेजों को ध्यानपूर्वक पढ़ लें।